जय Hind dear students, welcome to Taruna Defence Academy. Let's serve India together. आज की जो आपकी क्लास है इसमें हम दो ओरिजिनल पेपर्स के जीके के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। पहला जो आपका पेपर है वो लद्दाख का है और दूसरा कुमाऊँ का, ठीक है। इसके जीएस के क्वेश्चन, साइंस के, साइंस ही बोला था ना मैंने पहले, साइंस के क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन होंगे आपको पता ही है, पंद्रह और पंद्रह तीस क्वेश्चन होंगे। आपका टारगेट मैं बता देती हूँ आपको, ट्वेंटी थ्री से अबोव क्वेश्चन करने हैं, twenty three, twenty four, twenty five तक आप करते हैं तो भी ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा करने की ट्राई करें, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन करने वाले स्टूडेंट की ऐसे मान सकते हैं कि बहुत शानदार तैयारी है। चलिए बिना कोई टाइम और अधिक जाया किए क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। बिजली के हीटर का एलिमेंट किस धातु का बना होता है? क्वेश्चन आपको टाइप किए हुए दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल होंगे। यहाँ पे मैं यहाँ पे आपके लिए हिंदी में पढ़ूंगी, कुछ मुश्किल वर्ड होंगे उनको इंग्लिश में भी डिस्कस करेंगे। तो जो हीटर का एलिमेंट होता है वो किस मेटल का बना होता है आपको बताना है। बिल्कुल नाइक्रोम का बना होता है। किसका बना होता है? नाइक्रोम का, ठीक है। और नाइक्रोम के लिए क्या क्या यूज़ होता है आपको बताओ तो, तो इसमें लगभग 80% के अराउंड निकल यूज़ होता है और 20% के अराउंड क्रोमियम यूज़ होता है। ज़्यादा डीपली पढ़ते हैं तो ये हमारे इसमें आएगा, ठीक है। निकल, ये निकल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीले लिटमस पेपर को एसिटिक अम्ल में रखा जाता है तो नीला लिटमस पेपर किस रंग का हो जाता है? अनिल कपूर वाला सूत्र याद आपको मैंने बताया हुआ है। अनिल अ से अम्ल, अम्ल क्या करता है? अम्ल यानी कि एसिड, एसिड क्या करता है? नीले लिटमस पत्र को किस में बदलता है? लाल में बदलता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है नीला लिटमस पत्र है, लाल में चेंज हो जाएगा रेड में, ठीक है। इसका अपोजिट अगर हम देखें तो क्षार, क्षार यानी कि बेस, क्षार क्या करता है? लाल लिटमस पत्र को नीले में बदलता है, ठीक है। तो ये भी पूछा जाए तो आप देख लेना। नेक्स्ट है, हवा में ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की गति, साउंड की स्पीड आपको बतानी है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर, ये तो पता ही आपको 332 मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट है, प्रतिरोध का मात्रक आपको बताना है, यूनिट बतानी है आपको रेजिस्टेंस की। ओम का नियम पढ़ा है ना, ओम्स लॉ।
बिल्कुल वही है, ओम को इस तरह से लिखते हैं, कछुए की तरह, ठीक है। एम्पियर भी पूछा गया था एक बार, पीछे कोई पेपर हुआ था उसमें विद्युत धारा की इकाई है, विद्युत धारा की इकाई है, ठीक है। चलिए चलो होमवर्क दूं क्या आपको? वॉट का और कुलाम दोनों का आपको बताया हुआ है, वॉट का और कुलाम दोनों का बताया हुआ है, किसके मात्रक है ये फटाफट से बताएंगे, बता देंगे जल्दी से। टेलीग्राम पर इसका आंसर हम शेयर कर देंगे कल, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, उसमें ये आपको पीडीएफ भी अवेलेबल हो जाएगी original paper की, तो ये आपके होमवर्क रहेंगे, ठीक है। साथ ही डेसिबल का और बताएंगे, एक क्वेश्चन और मैं आपको दे रही हूँ डेसिबल का, ये सब आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? NaCl, इसको हम लिखते हैं sodium chloride, sodium chloride, okay. Next question, इनमें से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक यंत्र नहीं है, देख लेना, ठीक है। बल्ब नहीं है, कंप्यूटर भी है, रेडियो इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है, टेलीविज़न भी इलेक्ट्रिक यंत्र है, कौन नहीं है? बल्ब नहीं है, ठीक है। बल्ब में एक फिलामेंट होता है जो कि गर्म होता है और प्रकाश प्रदान करता है। बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट किसके बराबर होता है? बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, ये क्वेश्चन कई बार आ गया, जीरो डिग्री सेल्सियस, ये आपको ध्यान ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खगोलीय दूरी जो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस है उसके मेजरमेंट के लिए कौन सी यूनिट यूज़ की जाती है? तो जो बड़ी डिस्टेंस होती है उनको कवर करने के लिए लाइट ईयर यानी कि प्रकाश वर्ष जो है यूज़ किया जाता है इस इकाई को। शीतल पेय पदार्थ यानी जो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह होती है, soft drink like Coca Cola, Pepsi वगैरह, इनके अंदर कौन सी गैस भरी होती है? तो इस पर उच्च दाब पर, पहले मैं आपको बता दूं, उच्च दाब पर एक गैस भरी जाती है। कई बार हम क्या करते हैं, बोतल अगर हमसे हिल जाती है, कोको कोला या कोई भी कोई अदर ब्रांड ले लो, तो वो क्या होता है, और उसको हम सडनली खोलते हैं, ओपन करते हैं, तो बहुत वो गैस और वो जो लिक्विड होता है वो पूरा बाहर की तरफ आ जाता है। तो उच्च दाब पर गैस होती है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। नहीं पीना चाहिए, जितना हो सके कम करें। ध्वनि की चाल किसमें मापी जाती है? देखो चाल का सूत्र, चाल पूछा गया है यहाँ पे हमसे, क्या पूछा गया है? चाल। अगर आपसे पूछा जाए कि ध्वनि की तीव्रता की इकाई क्या है, तीव्रता के बारे में बात की जाए, तीव्रता की इकाई पूछा जाए तो आपको बताना है डेसिबल। यहाँ पे क्या पूछा है? चाल पूछा है, तो हो गया ना दिक्कत वाली बात, चाल पूछा है, ध्यान देंगे, ध्वनि देखते ही डेसिबल उत्तर कर देना गलत हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पे है मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड, ओके। तीव्रता पूछा जाए तो no doubt decibel. Next question, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? प्राकृतिक गैस का, नेचुरल गैस का आपको पता ही है मीथेन होगा, सूत्र आपको पूछा जाता है मीथेन का सी एच फोर।
मार्श गैस भी इसको कहते हैं, मार्श गैस। ये क्वेश्चन आ चुका है आर्मी में। आ, कौन सा पेपर था उसमें आया था ये, वो याद नहीं आ रहा, जिसमें उगते सूरज का देश कौन सा है वो क्वेश्चन आया था, उसी के अंदर ये वाला क्वेश्चन भी आया था, ठीक है। शरीर में विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन सी की कमी से आपको पता ही है मसूड़ों में दिक्कत होती है, स्कर्वी रोग हो जाता है इसको। खट्टे फलों खट्टे फलों के प्रयोग से विटामिन सी को प्राप्त किया जा सकता है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन होता है? विटामिन सी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, अच्छा इसकी बात कर लें एक बार, तो ये विटामिन ए की कमी से होता है, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। Vitamin A, vitamin B, vitamin B की कमी से होता है। और पेलेग्रा जो रोग होता है शरीर में, एक तरह से vitamin B three, B three की कमी से हो जाता है, जिसको हम कहते हैं नियासिन। क्या कहते हैं? नियासिन, ठीक है, नोट करेंगे। इसमें क्या होता है, त्वचा पर जो स्किन होती है, स्किन पर खुजली और रैशेज हो जाते हैं, सूजन आ जाती है, होंठ और जीभ पर भी घाव हो जाते हैं, ठीक है, खाना पीने में दिक्कत आती है और पाचन शक्ति भी कई बार जो होती है कमज़ोर हो जाती है, तो ये पेलेग्रा हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, पृथ्वी पर मानव द्वारा सबसे पहले उपयोग की गई धातु कौन सी है? देखो कई लोग लोहा बता देते हैं, वो गलत हो जाता है। यहाँ पे सबसे पहले जो है कॉपर का यूज़ हुआ था, सबसे पहले कॉपर यूज़ की गई तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईमानदारी से जवाब देना है सभी को। टेलीग्राम ग्रुप में इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी और जो पहले पीडीएफ शेयर की गई थी वो भी टेलीग्राम ग्रुप पर ही थी। टेलीग्राम जरूर डाउनलोड करें और तरुणा डिफेंस अकेडमी का ग्रुप ज्वाइन करें। पीलिया रोग से ग्रसित रोगी की आंखों का रंग क्या हो जाता है? पीला हो जाता है, सभी को पता है। हवा में ऑक्सीजन का प्रतिशत 21। मैं आपको होमवर्क देती हूँ, नाइट्रोजन का बताएंगे मुझको, नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है, होमवर्क है ये आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका कुमाऊँ वाला पेपर आ चुका है, ठीक है, कुमाऊँ वाला। आकाशीय पिंडों को देखने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा टेलीस्कोप। दूर तक के जो पिंड होते हैं वो भी इसमें सही से दिखते हैं, ठीक है। जो बहुत दूर तक की अंतरिक्ष में बॉडीज़ होती हैं वो बहुत क्लियर दिखते हैं टेलीस्कोप से, ठीक है। जब टेलीस्कोप ऑप्शन में आपको नहीं मिले, ये नहीं मिले ना, तब आपको पेरिस्कोप राइट कर सकते हो। ये भी कुछ दूरी की जो वस्तु है उसको देखने के लिए यूज़ किया जाता है पेरिस्कोप, पर फर्स्ट ऑप्शन आपको टेलीस्कोप राइट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है? तो रक्त आपको पता ही है किडनी में यानी गुर्दे में शुद्ध किया जाता है। कई लोग हृदय कर देते हैं, वो गलत हो जाता है, हार्ट रॉन्ग होगा यहाँ पे, ठीक है।
हार्ट का काम होता है ब्लड की पंपिंग का। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी धातु को लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनता है? लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनता है। तो इसमें तांबे का भी उपयोग किया जाता है, कुछ मात्रा में निकल भी होता है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो क्रोमियम यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्रोमियम, क्रोमियम के अलावा इसमें और क्या होता है, निकेल भी होता है, ओके, निकेल और क्रोमियम। बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। स्टेनलेस स्टील इसमें ऐसे बताते हैं कि जंग नहीं लगता है, जंग रोधी होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे भारी किरण, हेवीएस्ट रे कौन सी है? तो अल्फा किरण है। अल्फा किरण की खोज पूछा जाता है किसने की? रदरफोर्ड ने की। खोज किसने की? रदरफोर्ड ने, ओके। नेक्स्ट, रक्त में उपस्थिति हीमोग्लोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन्न होता है? हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है ये बता सकते हैं आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है, लोहा। किस विटामिन से हड्डियों को मजबूती मिलती है? हड्डियों को मजबूती विटामिन डी से मिलती है। धूप से कौन सा विटामिन मिलता है? यही है डी। दूध में भी होता है, ठीक है। तो फौजियों को तो वैसे ही विटामिन डी की काफ़ी ज़रूरत होती है, तो दूध, जो अंडे खाते हैं वो अंडे भी खा सकते हैं। इसके अलावा प्रोटीन के लिए सोयाबीन भी आपको यूज़ करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्कृष्ट गैस नहीं है? उत्कृष्ट गैस नहीं है। हीलियम तो है, नियॉन भी है, ऑर्गन भी है, लगभग पूरी प्रकृति में एक परसेंट के अराउंड ये सभी गैसें मिलकर जो है पाई जाती है, और ऑक्सीजन इसमें से उत्कृष्ट गैस नहीं है, ठीक है। नहीं को देख लिया करो, एग्जाम में बहुत दिक्कत हो जाएगी वरना। बीसीजी टीके का उपयोग किस रोग की रोकथाम के लिए होता है? बीसीजी का टीबी की रोकथाम के लिए होता है, बच्चों को लगाया जाता है। टीबी को हम बोलते हैं तपेदिक ट्यूबरकुलोसिस, ओके। नेक्स्ट है, एक मिनट ओके, हाँ, बीसीजी का पूरा नाम कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, आर्मी में शायद अभी नहीं पूछा है, बट और कई एग्जाम पेपर मैंने देखे हैं उनमें पूछा गया, तो मैं एक बार नोट करवा देती हूँ आपको, ठीक है। नोट करें, BECIL, B for BECIL, Calmette और ग्यूरिन, नोट कर लेंगे, ये इसका पूरा नाम है। बाई चांस पूछते तो याद करने में अपना क्या जा रहा है, ठीक है। हास्य गैस का रासायनिक सूत्र है, हास्य गैस जो लाफिंग गैस है उसका रासायनिक सूत्र होता है N two O, B option आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है बर्फ का गलनांक, मेल्टिंग पॉइंट, बर्फ का गलनांक मेल्टिंग पॉइंट। देखो जीरो डिग्री सेल्सियस से धीरे धीरे कम ताप आता है तो उस पर जमने लग जाती है, और इससे ज़्यादा ताप आएगा तो वो पिघलने लग जाएगी, तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट आपसे पूछे, बॉइलिंग पॉइंट इसको हिंदी में क्या बोलते हैं अपने क्वथनांक ना, क्वथनांक।
ये आपका हो जाता है 100 डिग्री सेल्सियस पर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन बायोगैस का प्रमुख घटक है? तो ये तो आपको पता ही है, मीथेन है बायोगैस का प्रमुख घटक, मीथेन सी एच फोर, इसको हम मार्श गैस भी कहते हैं, मार्श गैस नोट कर लेंगे, आर्मी में आ चुका है ये। संतरे में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? खट्टा फल है, खट्टे फल में विटामिन सी पाया जाता है, मैंने बताया था। पीतल में शामिल होते हैं, पीतल एक मिश्र धातु है, क्या है ये मिश्र धातु? आपको मैंने टॉपिक वाइज क्लास में क्या बताया था कि पीतल के बर्तनों में क्या जम जाती है? हरे हरे रंग की काजी, क्या जम जाती है? काजी जम जाती है। क्या से क्या बताया था? कॉपर, और जी से क्या बताया था? जिंक। तो कॉपर और जिंक, हिंदी में इसको कहते हैं तांबा और जस्ता, तांबा और जस्ता ये कहते हैं, नोट कर लेंगे, कहाँ है? बी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है, लेड पेंसिल बनाने में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? तो ये ग्रेफाइट है, ये विद्युत का सुचालक होता है, कंडक्टर होता है, और पूछा जाए तो ये कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप है, कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप। और कौन से होते हैं? एक मिनट रुकिए, ठीक है, क्रिस्टलीय अपररूप हो गया। इसके अलावा हीरा कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप होता है, पर हीरा जो है कुचालक होता है, उसमें विद्युत का प्रवाह नहीं होता। फुलरीन भी कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस पर आधारित है, मतलब क्या नियम है? तो मेंडलीफ ने स्टार्टिंग में आवर्त सारणी दी थी और काफ़ी हद तक जो उसने बताया था, बट उसने क्या बताया था कि ये जो एटॉमिक वेट होता है, परमाणु भार होता है, इस पर आधारित थी उसकी आवर्त सारणी। वर्तमान की जो आवर्त सारणी चल रही है ये शुरुआत की थी हेनरी मोजले ने। क्या नाम था? हेनरी मोजले। और इसने कहा था कि ये परमाणु संख्या पर आधारित होगी, परमाणु नंबर पर आधारित होगी, ठीक है। तो मेरी तरफ से ये थर्टी क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए हैं, पंद्रह एंड पंद्रह कौन से, लद्दाख और कुमाऊँ के। तो ये आपके थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। एक बार बता देंगे कितने कितने आपके राइट हुए हैं। लगभग पेपर ये वाले, इसमें साइंस इजी थी क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन वही पूछे गए हैं जो अक्सर एग्ज़ाम में रिपीट होते रहते हैं। तो पच्चीस से तो ऊपर आपके आने ही चाहिए अगर आप काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं। और I hope आप सभी को क्लास पसंद आई हो। एक बार लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो नए साथी हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, जो नए साथी हैं। अगर जिन्होंने पहले से कर रखा है वो कोई छेड़खानी ना करें, वरना अनसब्सक्राइब हो जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें ताकि क्लास का नोटिफिकेशन और पीडीएफ आपको टाइम पर मिल जाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।